इस वीडियो में हम बात करेंगे Big Bash League 2021 54 match के बारे में, जो कि Hobart Hurricanes versus Melbourne Renegades के बीच खेला जाएगा 18 जनवरी को दोपहर के एक बजकर पैंतालीस मिनट में। उसमें हम बात करेंगे tossprediction और matchprediction के बारे में, यानी कि टॉस का विनर कौन बनेगा और मैच का विनर कौन बनेगा। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन के घंटी दबा के ऑल पर प्रेस कर ले। किसी भी matchprediction या tossprediction इस चैनल पर आपको सबसे पहले मिल जाएगा। Hobart Hurricanes का जो कैप्टन है मैथ्यू वुड है, Melbourne Renegades का जो कैप्टन है हारून फिंच है। दोनों ही बहुत सख्त बल्लेबाज माने जाते हैं। तो इन दोनों टीमों के बीच 18 जनवरी को मैच खेला जाएगा। अब हम बात करेंगे pichrepott, क्योंकि pichrepott जानना बेहद इम्पोर्टेंट रहता है खिलाड़ी के लिए। यह जो मैच खेला जाएगा डोकलैंड स्टेडियम मेलबोर्न में खेला जाएगा। पिच की बात करें तो पिच बैलेंस है, वेदर की कोई संभावना नहीं, टेम्परेचर ठीक है। इस पिच पर टोटल 25 मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें फर्स्ट इनिंग 12 मैच को विन किया, सेकेंड इनिंग 13 मैच को विन किया है। इस पिच पर रन रेट स्कोर की बात करें तो इस पिच पर 140 से 145 के बीच स्कोर देखने को मिल सकता है। अब हम बात करेंगे दोनों टीमों के tossprediction के बारे में, यानी कि टॉस का विनर कौन बनेगा। तो जहां तक उम्मीद है, बहुत सारा एक्सपर्ट और भविष्यवाणी के हिसाब से कहना है टॉस का जो विनर होगा Melbourne Renegades होगा। अब वहीं पर हम बात करेंगे matchprediction के बारे में, यानी कि मैच का विनर कौन बनेगा। तो मैच का भी विनर बहुत सारा एक्सपर्ट और पिछले रिकॉर्ड के देखते हुए और भविष्यवाणी के हिसाब से कहना है मैच का जो विनर होगा Melbourne Renegades होगा। तो दोस्तों आप लोग भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना टॉस का विनर कौन बनेगा और मैच का विनर कौन बनेगा।